हर दर्द का इलाज है ये, इसे बनाकर रख लें। चाहे कमर का दर्द हो, हाथ पैरों का दर्द हो, सिर का दर्द हो, जोड़ों में घुटनों में दर्द रहता हो, पुराना दर्द हो या अभी हुआ हो, सब तरह के दर्द खत्म कर देगी ये अकेली चीज। नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। शरीर के सभी तरह के दर्द का इलाज आज हम देखेंगे सिर्फ एक चीज से, और वो है तिल का तेल। जी हाँ दोस्तों, ayurveda में चाहे आप अष्टांग हृदय जैसे महान ग्रंथ की बात करें या फिर चरक संहिता जैसे बेजोड़ ग्रंथ की बात करें, तो जोड़ों में दर्द और मांसपेशियों में दर्द के लिए तिल के तेल से ज्यादा तगड़ी औषधि और कोई नहीं बता रखी है। तो आइए आज मैं आपको शरीर के हर हिस्से के दर्द के लिए तिल के तेल को इस्तेमाल करने का तरीका एक एक करके बताता हूँ। जिन लोगों को किसी भी कारण से कमर में दर्द रहता है उनके लिए तिल का तेल एक रामबाण दवा है। कमर दर्द वालों को एक लीटर तिल के तेल में 50 ग्राम दाना मेथी डालनी चाहिए और मेथी दाना से आधी क्वांटिटी में यानी कि करीब 25 ग्राम अजवाइन डालनी चाहिए। फिर एक भारी पैंदे वाले बर्तन में ये मेथी दाना और अजवाइन मिक्स किया हुआ तिल का तेल लेकर कम आंच पर करीब आधा घंटा गर्म करना चाहिए। थोड़ी थोड़ी देर में इसको कड़छी से हिलाते रहना चाहिए ताकि ना तो ये उफन कर बर्तन से बाहर आए और ना ही ये तेज गर्म होकर जलने लगे। करीब आधा घंटा ये तेल गर्म होने के बाद गैस बंद कर दीजिए और इसको अपने आप ठंडा होने दीजिए। जब ये तेल पूरी तरह ठंडा हो जाए तो इसे छान लीजिए। अब इस तेल को कमर दर्द के लिए यूज कैसे करना है वो देखिए। रात को सोते टाइम इस तेल में से थोड़ा सा तेल अलग निकाल लीजिए और उसको हल्का गर्म कर लीजिए। फिर इस हल्के गर्म तेल से कूलों, कमर और पूरी पीठ पर मालिश कीजिए। मालिश हमेशा नीचे से ऊपर की डायरेक्शन में करनी चाहिए, यानी कि कूलों की तरफ से गर्दन की तरफ करनी चाहिए। डेली रात को सोते टाइम इस तेल से मालिश करने से कमर का दर्द जड़ से खत्म हो जाता है। जिन लोगों को सिर में दर्द रहता है उन लोगों को क्या करना है कि एक लीटर तिल का तेल ले लेना है। फिर इसमें एक पाव यानी 250 ग्राम सूखा हुआ आंवला डालना है। अब इस तेल को गैस पर कम आंच पर गर्म होने के लिए रख दीजिए। इसे 10 मिनट तक कम आंच पर ही गर्म होने दीजिए। 10 मिनट में आंवले का सत तिल के तेल में आ जाएगा। तब गैस बंद कर दीजिए और तिल के तेल को अपने आप धीरे धीरे ठंडा होने दीजिए ताकि आंवले का पूरा सत इस तेल में आ जाए। जब तेल बिल्कुल ठंडा हो जाए तो चलनी या सूती कपड़े से ये तेल छानकर एक बोतल में भरकर रख लीजिए। रात को सोते टाइम इस तिल के तेल से सिर में करीब 10 मिनट तक मालिश कीजिए। डेली रात को सोते टाइम इस तरह मालिश करने से नया पुराना सिर का दर्द, आधे सिर का दर्द, सिर में भारीपन रहना एकदम जड़ से खत्म हो जाता है। जिन लोगों को घुटनों में दर्द होता है और कटकट की आवाज आती है उनको एक लीटर तिल के तेल में करीब 25 ग्राम हल्दी की गांठें डालनी चाहिए और फिर 100 ग्राम लहसुन लेना चाहिए। अगर एक कली वाला लहसुन मिल जाए तो बेस्ट है। इसे एक पोती का लहसुन भी बोलते हैं। अगर एक कली वाला लहसुन नहीं मिले तो नॉर्मल वाला लहसुन ही ले लीजिए, जिसमें बहुत सारी कलियां होती हैं। इसको बिना छीले ही थोड़ा सा कूट लीजिए।
बहुत ज़्यादा नहीं कूटना है, वरना लहसुन का सारा रस कूटने में ही निकल जाएगा और लहसुन वेस्ट हो जाएगा। अब ये मामूली सा कुटा हुआ लहसुन भी अपने तिल के तेल में डाल दीजिए। तो अब आपके पास हुआ एक लीटर तिल का तेल, 25 ग्राम हल्दी की गांठें और 100 ग्राम लहसुन। अब इस तेल को एक भारी पैंदे वाले बर्तन में डालकर करीब आधा घंटा उबलने दीजिए। थोड़ी थोड़ी देर में इसे कड़छी से हिलाते रहिए ताकि लहसुन पैंदे में चिपके नहीं। तेल में उबलते उबलते लहसुन थोड़ा काला पड़ जाए तो पड़ने दीजिए। आधे घंटे बाद गैस बंद कर दीजिए और तेल अपने आप ठंडा होने दीजिए। अब ये तेल छान कर एक बोतल में भर लीजिए। ये तेल आपको दिन में दो बार यूज करना है, एक बार सुबह नहाने के बाद और दूसरा रात को सोते टाइम। इसको यूज कैसे करना है वो देखिए। थोड़ा सा तेल हाथ में लेकर घुटने पर हल्के हाथ से मालिश तब तक कीजिए जब तक कि हाथ सूख ना जाए, यानी तेल पूरी तरह घुटनों की स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। ये मालिश घुटने पर हाथों को गोल गोल घुमाते हुए सर्कुलर मोशन में करनी चाहिए। फिर इसी तरह घुटने के पिछले हिस्से पर भी इस तेल से मालिश करनी चाहिए। अगर गर्मी का मौसम है तो बस बोतल में से तेल निकालकर डायरेक्ट मालिश के काम में ले लीजिए, लेकिन अगर बारिश का या सर्दी का मौसम है तो तेल हल्का गर्म करके यूज कीजिए तो घुटनों का सेक भी हो जाएगा। इस तरह डेली इस लहसुन और हल्दी के गुणों वाले तिल के तेल से घुटनों की मालिश करने पर घुटनों का दर्द, कटकट की आवाज आना, उठने बैठने में घुटनों में तकलीफ होना, घुटनों में ग्रीस की कमी और चलने फिरने, सीढ़ियां चढ़ने उतरने में घुटनों में होने वाला दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। जिन लोगों को गर्दन और कंधे में दर्द रहता है उनको एक लीटर तिल का तेल एक भगोनी में लेना चाहिए। फिर इसमें करीब 50 ग्राम सौंठ का पाउडर यानी सूखी अदरक का पाउडर डाल लेना चाहिए। अब ये सौंठ का पाउडर मिला हुआ तिल का तेल गैस पर कम आंच पर गर्म करना चाहिए। ये तेल कम आंच पर 10 से 15 मिनट तक गर्म करना चाहिए ताकि सौंठ की पूरी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज धीरे धीरे तिल के तेल में घुल जाए। फिर गैस बंद कर दीजिए और तेल को अपने आप ठंडा होने दीजिए। अब ये तेल छान लीजिए। गर्दन और कंधों पर इस तेल से नहाने के बाद पाँच मिनट हल्के हाथ से मालिश करनी चाहिए। फिर इसी तरह रात को सोते टाइम भी गर्दन और कंधों पर इस तेल से मालिश करनी चाहिए। इससे गर्दन और कंधों का दर्द पूरी तरह जड़ से खत्म हो जाता है। अगर आपकी पूरी बॉडी में दर्द रहता है तो आपको क्या करना चाहिए वो देखिए। तब आपको लेनी चाहिए ये चीज। ये देखिए, ये जो चीज देख रहे हैं आप इसको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, आपके आसपास ही मिलने वाली चीज है ये। इसको आंकड़ा या आक या मदार भी कहते हैं। एक तो सफेद आंकड़ा आता है और एक सिंपल आंकड़ा आता है। तो हम ये सिंपल आंकड़ा जिसमें गुलाबी से फूल आते हैं उसको काम में लेंगे। तो इस आंकड़े को किन चीजों के साथ में और कैसे काम में लेंगे? ये जो हमारा आंकड़ा है इसकी ये डोरी हमको काम में लेनी है। जो आंकड़े के फूल खिलते हैं उनके खिलने के पहले जो डोरी बनती है वो डोरी या कलियां जिनको बोलते हैं वो हमको काम में लेनी है। हमको आंकड़े के ये मोटे मोटे बड़े पत्ते काम में नहीं लेने हैं, ये छोटी छोटी कलियां हमको काम में लेनी है। अब इनका हमें क्या करना है, पहले तो इनको एक दिन के लिए छाया में ही सुखा लेना है, धूप में नहीं सुखाना है, ताकि इन कलियों की डंडी में जो दूध होता है वो सूख जाए। फिर हम इनको हाथ से या चक्कू वगैरह की हेल्प से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे या काट लेंगे। तो ये आंकड़े की पंद्रह बीस कलियां हमको काट लेनी है।
अब हमको क्या करना है, अब हम गैस जला लेंगे और इस गैस पर एक पैन रख लेंगे और इस पैन में डालेंगे तिल का तेल। 100 एम एल तिल का तेल ले लेंगे पैन में और इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। बहुत से लोग तेल बनाने की बात आते ही ये पूछते हैं कि क्या हम तिल की बजाय सरसों का तेल ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन तिल के तेल में वो सारे ज़रूरी तत्व होते हैं जो हमारी मांसपेशियों को चाहिए होते हैं। एक साथ ये सारे तत्व किसी दूसरे तेल में नहीं होते, इसलिए तिल का तेल बेस्ट है। तो ये तो हो गई तेल की बात। अब इसके आगे क्या करना है, ये जो 100 एम एल तिल का तेल थोड़ा गर्म हो गया है, इसमें जो आंकड़े के फूलों की कलियां बारीक बारीक काटी थी वो इस तेल में डाल लेंगे और इसके बाद में दो चीजें और इसमें डालेंगे, लेकिन एक साथ नहीं डालेंगे। कैसे डालेंगे वो बताता हूँ, सुनिए। नीम के पेड़ तो आपके आसपास आपको सब जगह उगे हुए मिलते ही हैं, छोटे बड़े नीम के पौधे हर कहीं आसपास लगे हुए जरूर मिल जाएंगे। हमको हमारे इस तेल को बनाने के लिए लगभग 10 ग्राम नीम के पत्ते ले लेने हैं, मतलब 25-30 नीम के पत्ते ले लेंगे तो ये 10 ग्राम के करीब हो जाएगा। तो ये 25-30 नीम की पत्तियां भी हम अपने तिल के गर्म तेल में डाल लेंगे। लास्ट में एक चीज और डलेगी, लेकिन वो बाद में डालेंगे। पहले इस तेल को एकदम कम आंच पर धीरे धीरे पकाएंगे। तिल का तेल उफनता है, इसमें झाग बहुत बनते हैं, इसलिए बर्तन थोड़ा बड़ा और चौड़ा लेंगे तो अच्छा है। थोड़ी देर में जब आंकड़ा और नीम दोनों चीजें पक जाएंगी तो झाग हो जाएंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि नीम और आंकड़े का रंग बदल जाएगा। अब इसमें क्या करना है, ये देखिए, ये हैं लहसुन की कलियां। तो हमको लास्ट में ये 5 लहसुन की कलियां इस तेल में डालनी है। फिर हम बिल्कुल कम आंच पर इन लहसुन की कलियों को तिल के तेल में जलने देंगे। ये जब बिल्कुल जल जाएंगे तब गैस बंद कर देनी है और इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। जब तक ये तेल ठंडा होगा तब तक सभी चीजों का असर इस तेल के अंदर आ चुका होगा। अब इसको हमने ठंडा करके क्या करना है, इसको चलनी से छान लेना है और इसको किसी बोतल में भर करके रख लेना है। ये खराब नहीं होता, 10 साल तक पड़ा रहे, कुछ भी इसका नहीं बिगड़ता। अब हमको इस तेल को कैसे प्रयोग करना है वो तरीका देखिए। इस तेल को यूज करते टाइम हल्का सा गर्म कर लीजिए और फिर इस गर्म तेल से बॉडी पर उस जगह हल्के हल्के हाथ से मालिश कीजिए जहां भी आपको दर्द है। भले ही ये दर्द कमर में हो, घुटने में हो, हाथ पैरों में दर्द हो, उंगलियों में दर्द हो, पूरी बॉडी के जोड़ों में दर्द हो, किसी पुरानी चोट का दर्द हो, ऐसी सभी दर्द वाली जगह पर इस हल्के गर्म तेल से धीरे धीरे मालिश कीजिए। कम से कम 5 मिनट ये मालिश डेली कीजिए। आपको अपनी बॉडी के किसी भी हिस्से के दर्द के लिए फिर इस तेल के अलावा किसी और दवा की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये अकेला तेल ही आपकी पूरी बॉडी का दर्द बिल्कुल ठीक कर देगा। बस ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि कोई नया रोग हो, नई बीमारी हो तो जल्दी ठीक होती है, लेकिन बीमारी पुरानी हो तो ठीक होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए अगर आपकी बॉडी का दर्द पुराना है तो आपको पूरी तरह ठीक होने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन दर्द पूरी तरह ठीक जरूर होगा। बस इस तेल को डेली यूज करते रहिए। मेरे ऐसे ही बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए मेरे चैनल sachin goyal को सब्सक्राइब कीजिए।